प्रॉब्लम से सोल्यूशन तक, एस्ट्रो तक, नो your fate.
नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एस्ट्रो तक में। मैं हूं Rakhie Mishra और आज हम बात करेंगे होलिका दहन के बारे में। होली का त्यौहार बस आने को ही है और इस समय पे कहा जाता है होलाष्टक शुरू हो चुके होते हैं और कहा जाता है कि ग्रहों का नकारात्मक प्रभाव बहुत ज़्यादा होता है वातावरण में। तो इस नकारात्मक प्रभाव को कम करने के लिए ऐसे कुछ छोटे से उपाय हैं जो आप कर सकते हैं अपनी राशि के अनुसार। इसमें सबसे एक महत्वपूर्ण है कि आपको होलिका दहन में अपनी राशि के अनुसार एक लकड़ी ज़रूर अर्पित करनी चाहिए, जिससे आपके ग्रहों का आपके ग्रहों का जो नकारात्मक प्रभाव है वो आपके जीवन से दूर हो सके। इसके साथ साथ ऐसा करने से आपके रुके हुए काम जो होते हैं, अटके हुए काम होते हैं, बहुत लंबे समय से अगर कोई काम अटके हुए हैं तो वो भी बनते हैं। सुख समृद्धि की वृद्धि होती है आपके घर में और इसके साथ ही धन आगमन के योग भी बनते हैं। तो अपनी राशि के अनुसार ये छोटा सा उपाय ज़रूर अपना करके देखिएगा। क्या करना है आपको? सबसे पहले मेष राशि और वृश्चिक राशि के जो स्वामी हैं वो है मंगल। तो आपको होलिका दहन के समय में होलिका की अग्नि में खैर की लकड़ी ज़रूर अर्पित करनी चाहिए, उसके साथ थोड़ा सा गुड़ भी ज़रूर अर्पित करें। वहीं आपको जो मंत्र जप करना है वो मंत्र जप करना है ओम भूम भूमाय नमः, इस मंत्र का जप करें और होलिका की परिक्रमा भी ज़रूर करें। अब बात करेंगे वृष राशि की और तुला राशि की। वृष और तुला राशि के जो स्वामी हैं वो हैं शुक्र, और आपको होलिका दहन में होलिका की अग्नि में आपको अर्पित करनी है गूलर की लकड़ी और इसके साथ आपको थोड़े से तिल भी ज़रूर अर्पित करने हैं। और जो मंत्र जप करना है वो करना है ओम शोम शुक्राय नमः, इस मंत्र का आप जप करें और होलिका की परिक्रमा भी ज़रूर करें। अब हम बात करेंगे मिथुन राशि की और कन्या राशि की। इनके स्वामी हैं बुध ग्रह। होलिका की अग्नि में आपको जो लकड़ी अर्पित करनी है वो है अपामार्ग की लकड़ी। तो आपको अपामार्ग की लकड़ी होलिका में अर्पित करनी है और इसके साथ साथ आपको कपूर भी ज़रूर डालना है होलिका की अग्नि में। तब आपको मंत्र जो जप करना है वो मंत्र करना है ओम भू बुधाय नमः, ओम भू बुधाय नमः, इस मंत्र का जप ज़रूर करें और होलिका की परिक्रमा भी ज़रूर करें।
इस एड को स्किप करना तो बहुत मुश्किल है, पर लाइफ की प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन ढूंढना आसान। प्रॉब्लम से सोल्यूशन तक, एस्ट्रो तक, नो your fate.
बात करते हैं कर्क राशि की। कर्क राशि के जो स्वामी हैं वो हैं चंद्रमा। चंद्रमा मन का कारक है और इसके लिए जो लकड़ी का आपको इस्तेमाल करना है होलिका की अग्नि में अर्पित करने के लिए वो है पलाश की लकड़ी। आपको पलाश की लकड़ी अर्पित करनी है और इसके साथ ही आपको थोड़ा सा लोबान भी होलिका की अग्नि में ज़रूर डालना है। और जो मंत्र जप करना है वो है ओम सोम सोमाय नमः, इस मंत्र का जप ज़रूर करें। तो इससे जो आपकी कुंडली में ग्रह दोष है वो भी कम होंगे और जो नकारात्मक उग्र स्वभाव के हो जाते हैं इस समय पे ग्रह वो भी शांत होंगे। बात करें सिंह राशि की, तो सिंह राशि के लोगों को मदार की लकड़ी होलिका की अग्नि में ज़रूर अर्पित करनी चाहिए, साथ में थोड़ा सा गुड़ भी अर्पित करें। इसके साथ ही जो मंत्र आपको जप करना चाहिए वो मंत्र है ओम घृणी सूर्याय नमः। इस मंत्र का जप भी आप ज़रूर करें। अब हम बात करेंगे धनु राशि के बारे में। धनु और मीन राशि के जो स्वामी हैं वो हैं देवगुरु बृहस्पति। तो ऐसे में आपको जिस लकड़ी का इस्तेमाल करना है वो लकड़ी है कदम की लकड़ी। कदम की लकड़ी आप होलिका की अग्नि में ज़रूर अर्पित करें। इसके साथ ही आप थोड़ा सा जौ भी उस अग्नि में ज़रूर अर्पित करें और जो मंत्र जप करना है वो करना है आपको ओम ह्रीं बृहस्पतये नमः, इस मंत्र का जप भी आप ज़रूर करें। बात करेंगे हम हमारी आखिरी दो राशियों के बारे में, यानी कि मकर और कुंभ राशि के बारे में, जिनके स्वामी हैं शनि। के लिए जो लकड़ी है जो आप अर्पित करनी है आपको होलिका की अग्नि में, वो है शमी की लकड़ी। तो शमी की लकड़ी आप ज़रूर अर्पित करें होलिका की अग्नि में। इसके साथ ही आपको थोड़े से तिल, काले तिल भी ज़रूर अर्पित करने हैं। और जो मंत्र जप करना है आपको ओम शन शनिश्चराय नमः, इस मंत्र का जप आप करें और होलिका की परिक्रमा भी ज़रूर करें। ऐसा करने से जो आपके ग्रहों का नकारात्मक प्रभाव है आपके जीवन में वो भी कम होता है। जो ग्रह उग्र स्वभाव के हो चुके होते हैं वो भी उनका प्रभाव भी कम होता है और आपके जीवन में सुख समृद्धि की वृद्धि भी होती है। तो इस छोटे से उपाय को आप ज़रूर अपनाइएगा। ये करना है आपको होलिका दहन के समय पे, होलिका की अग्नि में ये लकड़ी आपको अर्पित करनी है। तो आप इसका बदलाव, इसका प्रभाव अपने जीवन में ज़रूर देखेंगे। ऐसी ही जानकारी के लिए आप सभी देखते रहिए एस्ट्रो तक। Thank you so much. आप सभी का दिन शुभ हो।
एस्ट्रो तक ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए एस्ट्रो तक ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट Astrologer से।